आब फर्स्ट के पिभवर में हम हागे पिपन में आज हम इस प्रिंग से जुड़े द्रावमाणों के दोलन की बात करेंगे किसी पी स्प्रिंग से जुड़े दोलन रखा किसी इस प्रिंग को हम इस तहरा से मुफ्त Onuटका दे और इस पर कोई भार एप लटकाएं तो इस्प्रिंग थोड़ा सा स्ट्रेस्ट होगी, इस भार के कानड यह है, इसका जो गुर्ट्रिय बन लगता है, उसके कानड यह कुछ दूरी पर फिसत जाएगी, वाई जीरो पर, यानि, इस्प्रिंग की लंबाई वाई जीरो से बढ़ जाएगी, और फिर, इस दरवमान को, यह जातर यह स्थिर हो जाएगी, अब इस दरवमान को थुआ सा हम नीचे खैचें, और इसको छोड़ दें, तो यह दरवमान, इस्प्रिंग के कानड, इस तरह से दोरन करता है, उसे परिभाशित करने के लिए हम इस्टिती दो पर विचार करें कि जब हम द्रामान M स्प्रिंग से जोड़ते हैं तो उसके जो गुत्विय बन लगता है दाउनवर्ड M G उसके ज़र्ण स्प्रिंग की लंबाई Y 0 से बढ़ जाती है तो लगा हुए पर तैरन अमब रमा पास है F इकवल टू मैइनस की लॉइ Z 0 और सामने वस्टा मे डिंग से पर जाकर यह द्रामान इस्टिर हो जाता है यहाँ यह द्रामान पूरी طरु तरह से इस्टिर हो जाता है तो यहान सामने वस्टा आ जाएगी सामे वस्ता में जूत्य बल इस परतेरेंबल के बराबर होगा और हम स्प्रिंग का परतेरेंब नियतांक के परिबाशित कर सकते हैं के इकवल टू एम जी अपॉन वाई जीरो तो किशी भी स्प्रिंग से एक नियत दर्वमान हम इस पे रखा दें और वाई जीरो ग्यात रखने के उस दर्वमान के अरण स्प्रिंग की लंबाई कितरी बढ़ रही है तो हम स्प्रिंग का बल इयतांक ग्यात कर सकते हैं अगली स्थी में हम इस दर्वमान को थुरा सा हीच कर नीचे की और विस्ठापन देकर छोड़ देते हैं उस आस्था में यह दर्वमान इस तरह से दोलन करने लगता है तो हमने दर्वमान को मान लिया वाई विस्ठापन दिया है एक्स विस्ठापन मान लें तो एंड दर्वमान को घीचने पाख लेफर टैनन बल के गरण दोलन करने लगता है कि तो हमारे पास जो बद है एंडी को इस तरह से लिख सकते हैं फॉल करके और सिंपल हार्बनेक मोशन सर और आवत्गती की इक्वेशन ऑफ मोशन हमारे पास है जहां पर ओमेगा कोडिये आवरत्ती है इन दोना समीकरणों को मैच करें तो स्पिनिंग से जड़े हुए द्रवमान के लिए कोडिये आवरत्ती है अर्वल आती है ओमेगा एक्वेशन और आवरत्तकाल का रिलेशन तो इससे हम आवरत्तकाल का रिलेशन तो इससे हम आवरत्तकाल परिवासित कर सकते हैं यानि आवरत्तकाल हमारे पास वाई-जीरो को निभर कर रहा है आवरत्तकाल नियत है आप इसे थोड़ा और भी अगर खीज केंगे तो भी आवरत्तकाल हमारे पास इसके लिए नियत ही रहेगा अब हम अलग अलग इस्प्रिंगें जब जुड़ी होई होती हैं तो उनके लिए आव इसी समीकान को विफ्पन करने की कोशिश करेंगे यह दो इस्प्रिंग है जो समाना अंतर जुड़ी है एक स्टिटी में और दूसरी स्टिटी में दौनों इस्प्रिंग है एक दूसरे के शेडी करम में जुड़ी है पहली अवस्था में हम मान लें कि दो स्टिटी के वन और के टू कास्टेंट की हैं इन दौनों से हमने एक दौसरी में जुड़ा हुआ है यह इस तरह से भी होसकती है यह इस तरह से भी होसकती है जब इस M द्रणमान को थोड़ा सा खीच का छुड़ेंगे तो दौना स्प्रिंगों के कानण ये दोलन करना प्रारंब हो जाएगा पहरी स्प्रिंग के कानण इस पर बन लेगेगा F1 इकल टू माइनस के वाइवन दूसरी स्प्रिंग के कानण 24 का स्प्रिंग कॉस्टेंट के टू है तो इसके कानण ये हाँ पर बन लेगेगा प्रत्यान इंबल F2 इकल टू माइनस के टू भाई परणायमी प्रतायने इंबल हमारे पास दॉनोबल F1 और F2 परणायमी प्रतायने इंबल हमारे पास इस दिशामें लगेगा विस्थापन के इस प्रीट S equal to F1 plus F2 समभी कर हमारे पास इस तरह से आएगी S equal to minus A1 plus A2 Y और आवक का जैसा कि हमने पहले देखा था ये T equal to 1 upon 2 by M upon K तो यहाँ पर हमारे पास प्रभावी प्रभावी स्प्रिंग नियतांक K1 plus K2 होगा और आवक का रभावापन आएगा T equal to 2 by M upon K1 plus K2 यानि जब स्प्रिंगों को समरंदर क्रम में जोड़ा जाता है तो स्प्रिंगों का इस्प्रिंग नियतांक सामने रूप से जोड़ा जोड़ जोड़ जाता है और प्रभावी इस्प्रिंग प्रभावी प्रतेरन इस्प्रिंगों के प्रतेरन इस्प्रिंगों के योग के बराबर होता है पहला केस दूसरे केस में एक के बाद एक स्प्रिंग जोड़ी हुई है यह केवन की स्प्रिंग और यह केटू की स्प्रिंग और इससे एंट दरमान जोड़ा हुआ है इस एंटरमान को फुराजा बीचे कीज़ कर शोड़ाएं तो यह दोलन करना प्राणम हो जाएगा दौनों स्प्रिंगों में आप इस्प्रिंग की प्रगती भी देखें जिस स्प्रिंग के लिए केवन अधिक है उसके लिए विस्थापन भी अधिक होगा और जिस स्प्रिंग के लिए प्रतेरन इस्प्रिंग का मान कम है समान दरमान लगाने पार उसका विस्थापन कम होगा तो इन दौनों में, दौनों स्प्रिंगों में, पहली स्प्रिंग में बल S, दूसरी स्प्रिंग में भी बल S, पर तेरें बल, लेकिन दौनों में विस्थापन अलग-अलग है, तो इस अवस्था में आप बल लिखेंगे, पहली स्प्रिंग के रिस्पेक्ट में तो S इगोर इसकी नमबरी बंटी है और S इकल टू K2 Y2 दूसरी स्प्रिंग में विस्थापन Y2 हमारे पास आता है और प्रणागी विस्थापन हमारे पास इस दरवमान में दिखाई देता है कि इस दरवमान को जो आप नीचे खीचेंगे तो यह है जितना भी स्प्रिंगों में जो Y1 और Y2 आ रहा है उस विस्थापन के बरावर वही विस्थापन जो नीचे खीच रहे हैं दोरों स्प्रिंगों में बटेगा Y1 और Y2 नीचे तो परड़ामी विस्थापन का मान Y इकल टू Y1 प्लस Y2 इस समीकरण से आप लिख सकते हैं Y1 इकल टू माइनस F अपॉन K1 इस समीकरण से आप लिख सकते हैं Y2 इकल टू F अपॉन K2 और इक्वेशन को आफ बोशन लिखें हम इसमें तो Y तो हमार पास आएगा F इबर टू माइनस KY जो फाइनल इक्वेशन होगी है हमार पास यहाँ पर इस M दरूमान के लिए इस से आप लिख सकते हैं Y is F by K with negative sign तो इस से हमारे को एक सभीगर्ण प्राप्त होती है 1 upon K equal to 1 upon K1 plus 1 upon K2 यानि जब स्प्रिंग है शरी करम में एक दूसर से जुरूई होती है तो उसका प्रभावी प्रत्यान इस्थिनान निकालने के लिए यह समीगर्ण है अगर तीसरी स्प्रिंग और जुरूई हो तो प्लस ठड़ हो गया वन बाइक के थिंग इस समीगर्ण को सॉल करें तो हमारे पास प्रभावी प्रत्यान इन इस्थिनान के आता है के वन के टू अपॉन के वन प्लस की टू यह इस पूरी स्योंग के लिए पूरे निकाय के लिए पूरे सिस्टम के लिए प्रभावी इस्प्रिंग यह तांक है प्रभावी स्ट्रिंग नियता हैं को हम आवर्सकाल में रखे लखें तो इस निखाय के लिए आवर्सकाल परिभाशित किया जा सकता है इस तरह से T equal to 2 by under root M K1 plus K2 upon K1 K2 यह स्प्रिंग से जुड़े हुए द्रममानों की सरण आवर्स गती प्तरशित करता है अगर इस्प्रिंग लचीली है बहुत अच्छी इस्प्रिंग है तो यह द्रममान अनंतकाल कर इसमें लागू रह सकते हैं इस्प्रिंग को जब हम देख रहे हैं कि जब दो इस्प्रिंग को आप शेड़ी काम में जोड़ेंगे यह 1 plus K2 तो इसका आवर्सकाल थोड़ा कम हो जाएगा और इस समय इसका आवर्सकाल थोड़ा सा बढ़ जाता यह 1 plus K2 और यह 1 K2 है तो मिश्ची दूरू से मल्टीपल जो होगा वो जादा होगी तो टी का मान हमार पास थोड़ा सा कम हो जाएगा यानि इस समय आवर्सकाल थोड़ा कम हो जाता है एक दोलन करने में कम समय लगाती है यह वाली स्प्रेंग है और यह इस तरह का सयोग जब होगा एक दोलन करने में तो यह कम हो जाएगा तो टी का मान बढ़ जाएगा आवर्सकाल का मान बढ़ जाएगा यानि इस समय एक दोलन करने में इस्प्रेंग है ज्यादा समय लगाती है